नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 SST सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर 91 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 91 को। यह आपकी 21 फरवरी 2022 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम Geography भूगोल के फिफ्थ चैप्टर खनिज तथा ऊर्जा संसाधन से रिलेटेड मैप वर्क की प्रैक्टिस करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि map work SST Social Sci का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए भी और अच्छा स्कोर करने के लिए जरूरी है कि हमारे मैप वर्क के सारे कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होने चाहिए। जहां तक आपके मैप वर्क के सिलेबस की बात है तो आपके Class 10 Geography और हिस्ट्री का जितना भी मैप वर्क है वो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, सेपरेट वीडियो में शेयर किया जा चुका है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में आपको Class 10 Social Sci का जीनियस बैच मिलेगा जहां पर आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस आसान सी वर्कशीट की। यहाँ पर हमें टास्क दिया गया कि भारत के राजनीतिक रेखा मानचित्र पर भारत के प्रमुख भूतापीय ऊर्जा संयंत्रों को रेखांकित किया गया। भूतापीय नहीं बल्कि ये तापीय ऊर्जा संयंत्र है। तापीय ऊर्जा संयंत्र जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे थर्मल पावर स्टेशन है ये। यहाँ पे कोयले अथवा जो हमारा प्राकृतिक गैस या पेट्रोलियम है उसकी सहायता से बिजली पैदा की जाती है। हालांकि ज़्यादातर जगह पर कोयले को जला करके ही बिजली पैदा की जाती है। तो उनमें से तीन प्रमुख जो तापीय संयंत्र है वो यहाँ पर दिए गए इस मैप में। तो हमें क्या करना है, इनकी पहचान करनी है और उनका नाम लिखना है। कौन से तीन दिए गए? एक नामरूप है, नामरूप असम में आ जाएगा। दूसरा सिंगरौली है जो कि मध्य प्रदेश में है, और रामागुंडम जो कि तेलंगाना में है। ओके, तो चलिए एक एक करके इनको पहचानते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा आज का मैप और यहाँ पर हमें दिए गई ए बी सी तीन पॉइंट। ओके, सबसे पहले ए को देखिए, ये आपका नामरूप आ जाएगा। क्लियर, ये आपका नामरूप है, ठीक। ये दूसरे की अगर बात करें तो ये आपका सिंगरौली आ जाएगा, एस फोर सिंगरौली, और तीसरा यहाँ पर आपका रामागुंडम दिया गया है। क्लियर, तो यहाँ पे ये तीनों दिए गए। पहला आपका नामरूप है, दूसरा आपका यहाँ पे जो बी दिया गया ये सिंगरौली है, और तीसरा यहाँ पर आपका रामागुंडम दिया गया है जो कि तेलंगाना में है। अब करना कैसे आपको, आपको दो ऑप्शन रहेंगे। एक ऑप्शन तो ये है कि आप मैप को ड्रॉ कीजिए अपनी वर्कशीट की नोटबुक के ऊपर और इन तीनों को लोकेट कर दीजिए। दूसरा ऑप्शन ये रहेगा कि आप मार्केट से मैप लेके आइए, उसको यहाँ पर पेस्ट कर सकते हो और उसके ऊपर इन चीज़ों को यानी कि तीनों ही पॉइंट को आप लोकेट कर सकते हो। और अगर आप दोनों ही चीज़ें नहीं कर सकते तो सिर्फ आप सॉल्यूशन लिख सकते हो कि पॉइंट ए कौन सा है, पॉइंट बी कौन सा है, पॉइंट सी कौन सा है, क्योंकि इनको आइडेंटिफाई ही करना है। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.